A और B दोनों partners हैं in ratio 2 is to 1 1st April 2017 को उन्होंने C को 1-5th share के नया partner बनाया और इस purpose से जो goodwill of the firm value की जाएगी वो की जाएगी 80% of the average profit of previous 4 years यहने जो goodwill निकाली जाएगी उसके लिए आपको पिछले 4 साल के profit का 80% लेना है चार साल के profit के average का 80% लेना है तो पहले आपको चार साल के profit जोडने है उनका average निकालना है फिर जो भी average आएगा उसका 80% firm की goodwill होगी आपको पिछले 4 साल के profit दे रखे हैं इस तरह से शुरू के 3 साल तो profit दे रखे हैं 4 साल loss दे रखा है अब आपसे कहा गया है कि बताइए पुरे firm की goodwill कितनी होगी और जो goodwill C लेकर आएगा वो कितनी होगी तो goodwill premium जो C को लेकर आना है वो कितना होगा तो जब आप बच्चों इन 4 साल के profit को जोड़ेंगे एक साथ और एक पचास होता है तीन दस तीन दस और नब्य होता है एक नब्य होता है पांच लाग पांच लाग आठ पांच लाग पंदरा अजार माइनस दस अजार कर दीजे पांच लाग पांच यार आजएगा अब average profit निकालने के लिए इस 5,500 को आप चो है 4 से divide कर दीजेगा बच्चो आपका average profit कुछ इस तरह से आएगा 1,26,250 ठीए बच्चो कितना आएगा average profit 1,26,250 अब यह सिर्फ average profit है गुडविल नहीं है बच्चो गुडविल निकालने है पुरे फर्म की तो 1,26,250 को 80% से multiply कर दीजे या इसका 80% निकाल लेजे ठीक है बच्चो यह आजएगा 4 यह आजएगा 5 इससे तरह 5 से divide करेंगे तो आपका answer आएगा 1,25,000 को काटेंगे तो बच्चो कितना आएगा 1,25,15 होता है 25,000 और 6,250 काटेंगे या 1,25,0 काटेंगे तो 250 आएगा तो 25,250 ठीक है बच्चो 25,250 आगे है 5 से divide करके इसको इंटु 4 करोगे तो exactly 1,1000 आएगा ठीक है 25,250 आया divide करके 5 से इंटु 4 करेंगे तो 1,1000 आजएगा तो this is the goodwill of the firm मैंने simply क्या करा बच्चो मैंने simply पहले total profit निकाला of last 4 years जो की निकल कर आया 5,5000 फिर मैंने average profit निकाला उसके लिए मैंने 5,5000 को divide कर दिया 4 से जो आया 126,250 फिर goodwill निकालने के लिए simply इस 126,250 का 80% निकाल लिया जो solve करने पे निकल कर आया 1,1000 लेकिन ये सिर्फ firm की goodwill है हमें तो उसी goodwill की बताने है बच्चो नए partner की C की तो C की goodwill कितनी होगी बच्चो C की goodwill निकल कर आएगी या C के हिस्से का premium for goodwill निकल कर आएगा 1,1000 इंटु C का profit share जो की 1 by 5 है तो ये आएगा 20,200 1,1000 को divide कर दीजे बच्चो by 5 आपको answer मिल जाएगा 20,200 clear बच्चो